हेलो गाईज कैसे हैं आई होपा बहुत अच्छे होंगे श्री रादे रादे सुबह के चार बज़े हैं पता नहीं किन किन का मैसेज और कौन-कौन इंतजार कर रहे हैं तो आईए देखते हैं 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 राइटिंग के मैसेज देखते हैं कि किस के लिए हैं जो इस समय सुबह सुबह रेडिंग के लिए पेताब कर दिया मुझे उनिवर्स में चलिए देखते हैं कभी कभी होता है कर दो कि मजाने कितने सोल्स हैं जो जाघ रहे हैं को來 किसी रिजन से को कि वैसे एक तुम मिल गया रहते हम देखते हैं यूनिवर्स कौन-कौन से देखते हैं फिर उसके बाद फिर बहुत सारे जाहेंगे यूनिवर्सी प्लीज प्राइड वाले के दीजिए जाता नहीं इस जाता हो जाता है ठीक है लेखते हैं यूनिवर्स प्लीज हल्प किजिए किसके हमारी जीओ भी देख रहे हम सभी के लिए रैजिनेट हो जाए इसके मेसेज दीजिए आप भी अपने पॉर्सन का अपने डिवाइन का या आप जिनको भी मानते हैं उन्हें दिल से जो भी हमारे पास है उन सभी के लिए उन्हें थैंक यू बोलिए और अपने मैसेज जो है ठीक ठीक मैसेज अपने अपनी यूनिवर्स से मागिए चलिए हमारे पास कई काड हो गए हैं कई मैसेज दे दिये हैं चलिए देख लेते हैं बहले ही हम थार्ड सिट्यूेशन में हैं पर प्यार सिर्फ तुम से ही है, नि कि कि कोई किसी के पैसिर है जो बहले हमारा रिलेशन शिप थार्ड पार्टी में है या मैंने डाला है या फिर उन किसी भी या मैरिट से आप डील कर रहे हैं लेकिन वो प्यार प्यार सिर्फ आप से करते हैं देखें ये किन से मैज हो रहा है सोल मिट कोई सोल मिट है शायद जानता हूँ कसूर मेरे खरवालो का है मुझे प्लीज माफ कर दो तो शायद किसी के पर्षन जो है उन्होंने आपको हट किया है या उन्होंने अपने घरवालों की बात में आके आप से छगडा या कुछ भी किया है इस सिट्वेशन आप मैज कर लीजी इतना तो अंतरिया में कोई भी रीडर नहीं होता ठीक है तो आप से माफी माग रहे हैं और अपने आपको कसुरवार कह रहे हैं एक रास्ता बंध होता है तो दरवाजे खुल जाते हैं यानि कि कहने का मतलब यह है कि हमारे कही रास्ते बंध होते हैं तो एक दरवाजा खुल जाता है सो रास्ते यदि बंध होता है तो एक डिवाइन का खुलता है जो हजार गुना हमारे लिए पैटर होता है तो शायद अभी इस समय कोई ऐसा है जो वीडियो देख रहे हैं ये उनके लिए मैसज है जो अपने इस समय सिट्वेशन में हताश हो गए है कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है तो डिवाइन उनको स्पेशली कह रहा है ये दिएगी तुम्हारे सारे रास्ते बंध हैं तो एक तरवाजा उपन है बस नजरिया है देखने का तो प्लीस हतास मत हुए है सिट्वेशन एक जैसा नहीं रहता खुद से प्यार करो कोई अपने आपको भूल गया है तो प्लीस खुद से प्यार करो खुद से प्यार करने का मतले भी है कि पहले जो हम सामने वाले के लिए सोचते हैं ना कि भी सामने वाला दुख्य हो जाएगा उसको बुरा लगेगा उसको ये लगेगा और हम अपने आपको हाट करते चले जाते हैं हम अपने आपको उनके आगे बार बार जुकना कि चलो कोई बात नी जुक जाते हैं तो ये चीज़ क्या होता है कि हम अपने आपको बिल्कुल उनकी आगे नीचे जुत्तों के नीचे रख देते हैं और जो जुत्तों के नीचे हम रखते जाते हैं हम सोचते हैं कि नहीं चलो उनकी खुशी में अपनी खुशी उनकी खुशी में अपनी खुशी हम अपने मन को मारते रहते हैं तो इससे हम अपना कर्मा जो है ना उच्चा करते जाते हैं कुछ फाइदा नहीं होता है जिस दिन खुद से प्यार करना सीख जाएंगे उस दिन दुनिया आपके कर्मों की मैं यह नहीं कहती है कि हाँ बहुत बड़े लेकिन यह हकीकत यह मेरे साथ हुआ है इसलिए मैं आपको बता रही है सो प्लीज बस करो यार जिद्गी भगवान के लिए ही है हम मुमाया में चिपे हुए हैं मुज़ाल में बसे हुए हैं ठीक है यह हम जहां पे हमें जितनी समझ है उतनी हम कर रहे हैं लेकिन यदे छुकना है तो अपने परमात्मा पे जुकिया बागी अपने खुद से प्यार करो मालिक ने हमें दिया है यह सरीर किराय का है इस सरीर की इस आत्मा की इस सीवन का शुक्रियादा कीजिए अपने परमात्मा का मैं भी करना सीख गई हूँ अब भी करिए लाइफ बहुत इंट्रेस्टिंग है यार देखने की नजरिये को चेंज कीजिए दूसरों के लिए निपहले खुद के लिए जीए लिए नेक्स टेक्शन देख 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 मैसेज मी प्लीज यानि कि कोई बेताब है आपके मैसेज के लिए चाहता है कि मैं ना करूँ लेकिन प्लीज यूनिवर्स से लिवाइन से साथ कहरें कि प्लीज आगे से वही मैसेज कर दे तो सिट्वेशन को गौर से देखे समझे उसके बाद ही चाहिएगा अगर चोटी मूटी नोक्चो कोई है तो कोई बात भी कर लीजिए क्या जाता है अगर इशन बचाना है तो और यदि कोई अपनी उपर की बात है न तो मैं बिल्कुल नहीं कहूंगी कि हाँ पी जाओ थोड़ा हो रिक्वेश्ट करने दो यार देखो तुसे आगे से कहा रिप्लाई आता है मजा ले बाकी मैसेज के लिए मैं तो हुई है चली नेक्स टेक लेको यह क्या है यानि कि किसी का न पिल्कुल है दिमाग बिल्कुल है किसी के परसन का न उपर जा रहा है न निचे जा रहा है कुछ भी नहीं उसका दिमाग बिल्कुल है जरूर कुछ उसके लाइफ में ऐसा हुआ है जो काफी हैंग मेंग की इस्थिती में है तो डिवैन से प्रे कीजिए कि उसके लाइफ में कोई भी अगर ऐसी कोई चीश हुई हो जिस्थिती हुई हो जो खराब हुई है और ठीक हो जाए चलिए अगला देख लेते हैं यह लेटर है नेम इस यह लेटर है ए बी डी ए सी के वी टी जी तो जिन से भी मैच होता है यह उनकी रिडिंग है उनके लिए इनमें से जरूर उनके परसन का कोई मैसेज हो सकता है तो देख लीचेगा अच्छा कैसी तुम्हारा दिल चीतूँ वाव तो सुईट या लगता है किसी के परसन ने आपका दिल दुखाया है मतलब परसन ने किसी ने के दिल हाट फेल किया है आपका और अब वाव परसन चाथ मनी मन कहा रहा है कि कैसी तुम्हारा दिल चीतूँ जीत बेटा जीतने के लिए यह है जीतने भी डिवाइन हे वाइन है जीत के दिखा मिलेगी यह नहीं तुझे चबी तो यह हो रहा है रिक्वेस्ट चलो कोशिस करने दो जिनके लिए भी है यह मैसेज चलो देखो वहाँ से क्या क्या रिस्पोंस आता है अपने इस्तिती की तरह जैसा भी हो देख लेना यार चली आगे देख लेके जलती ही आउंगा ओ देख लीजे जिनका भी आजाए न मुझे एक पार कमेंट में जुरू बताईएगा किन किन का आ रहा है यह भग के लॉग डिस्टिंस होगा आपका रिलेशन्शिप चलिए आगे देख लेगे मेरे साथ मेरे इश्वर है तुम्हें मुझे तुर नहीं होने देंगे दुनिया को वही देख लेगे चल्दी आजाओ जान यह मैसेज राइट तीन डे से आ रहा है मुझे लगता है कि कोई तु है जो यह मैसेज बार बार यूनिवर्स उन तक पहुचाना चाहते है मेरे साथ मेरे इश्वर है तुम्हें मुझे दूर नहीं होने देंगे दुनिया का कोई दुनिया को वही देख लेंगे यानि कि शायद कोई तीसरा है जो आपके मिलने नहीं है और आपके पर्षसन कह रहे है कि मेरे साथ मेरे इश्वर है इश्वर तो सब के साथ है भाई situation देखो क्या हुआ है बागी यह है अगर ऐसी किसी person की सोच है तो please आप भी जाएए ऐसा relationship बार बार नहीं मिलता जल्दी आ चाओ last जल्दी आ चाओ जान लगता है आपको कोई दिल से मनाना चाहता है दिल से कह रहा है कि आचाओ जान please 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 नहीं है लेकि मैंने लगा दिया यार intuition कहता है जब दिख वर्ड़ी इतना ही प्यारा है तो चरूर कोई न कोई तो बात तो होगी यह न यह था आपका message और यह यूनिवर्स ने morning में आप ही टाइम हो रहा है चार बच के पंद्रमेंट तो आई हो सुबह सुबह भगवान का नाम लीचिए श्री राधे राधे का और message को claim कीजिए एक और लेना चाहूंगी मेरा मन कर रहा है कि एक तो और और लिचाँ पताने क्यों चलिए श्री राधे राधे please divine जो भी विवर है उनके लिए तो और लिचाँ शायद यही होगा चानता हूं मैंने बहुत दुख दिया है शायद divine किसी को यह बताना चाहता है कि उनके person अंदर से बहुत दुखी है और अपने आपको guilt में guilty feel कर रहा है अगर उन्होंने बता दिया है आपको यह नहीं बता पा रहे है तो आप समझने की कोशिश कीजिए ठीक है यह बहुत प्यारा मैसस था मैं प्यारा इसलिए कहना चाहती हूं क्योंकि कभी कभी होता है ना कोई कोई ऐसा इंसान होता है जो अपने गलतियों को जानते वे भी कभी बोलता नहीं है इगोस्टिक तो वही बात है बागी जो भी उनका कहना है सब ठीक है इस वरसे दुआ करती हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे और जिनके रिलेशन्टिप में उतार चड़ा हों मैं उनकी लिए भी दुआ करूंगी कि उन सभी के रिलेशन्टिप सही ट्रैक प्यार जाएं और मेरे जितने वीविवर हैं प्लीज स्री राधे राधे उनको सही मार की दिखाएं अगर किसी को जादा ही प्रॉब्लम है और जादा ही अपने आपको हतास समझ रहें तो मेरे आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप एक माला या फिर चैटिंग करें कोई भी मंतरी के चैटिंग करें जिससे कि आपके जो भी करमा से वो पीछे कटते चले जाएंगे ठीक है देखिए यहां पर कोई भी पवीतर पुन्य आत्मा तो ह है नहीं मैं तो इतना ही जानती हूं चाहे मैं हूं चाहे कोई भी हूं हम सब अपने अपने कर्मों के बंदन में ही बंद के इस मनुष्य जीवन में आये हैं यह एक लौता एक मनुष्य जीवन है जिसमें हम अपने कर्मा को काट सकते हैं अगर हमारे पूर्व जनम में कोई हैं तो यहां पर एक ही मार्गा सरेंडर करें दिशें डिवाइन कर अपने जिन भी प्रभू परमात्मा को मानते हैं उनके पर कि तो श्री राधे राधे अगर मैंने जावत टाइम लिया हो तो उसके लिए श्रमा जाते हूं तो थेंक यू घूरू मा जो आपने मुझे इससे राधे ले रास्ते पे लेकर आएं शुक्रिया है